अगर हौसला बुलंद हो तो बड़े से बड़ा मुकाम हासिल किया जा सकता है। उसके लिए बस लगन और साहस दिखाना पड़ता है। कुछ इसी तरह कहानी बलौद जिले के सिवनी गांव के रहने वाले कमलेश निषाद की है, जिन्होंने अपने हौसले के सामने दिव्यांगता को आड़े नहीं आने दिया और अपने हौसले को जोश और जुनून में बदलकर ऐसा कर दिखाया जो समाज के लिए किसी मिसाल से कम नहीं। या शख्स कमलेश जो दिखने में दिव्यांग है, लेकिन ऐसा कोई काम नहीं जो नहीं कर पाए। बचपन से ही खेल के क्षेत्र में रुचि रखने वाले कमलेश जब वर्ष 2001 में लंबी कूद रहे थे तो उनका हाथ लग गया। वहीं इलाज करवाने के लाख प्रयास के बावजूद भी उनका हाथ काटना पड़ा। फिर दिव्यांग कमलेश ने हार नहीं मानी और आज अपनी मेहनत के बल पर दो चार पहिया गाड़ी खरीदकर अपने साथ ही परिवार के 4 सदस्यों को पाल रहे हैं और उनकी हर ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं। दिव्यांग कमलेश बचपन से ही संघर्ष करना सीख गए। बचपन में ही उनके सिर से पिता का साया उठ गया और उसने अपने एक हाथ को भी गंवा दिया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। आज पैरा ओलंपिक लंबी कूद में राष्ट्रीय स्तर पर स्पर्धा में शामिल होकर जीत दर्ज की और गोल्ड मेडल हासिल कर छत्तीसगढ़ सहित बलौद जिले का नाम रोशन किया। यही नहीं, एक हाथ नहीं होने के बावजूद उन्होंने क्रिकेट का अभ्यास जारी रखा। यही कारण है कि वर्ष 2012 में पाकिस्तान में आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय स्तर के क्रिकेट स्पर्धा में भारत देश की ओर से क्रिकेट खेलकर फाइनल मैच में जीत दिलाई और भारत देश का नाम पूरी दुनिया में ऊंचा किया। Bureau report, IPN।